तो प्रीवियस लेक्चर में हमने एपीस के रिस्पेक्ट में डिसकस किया था तो मैं एक चीज़ कर रहा हूं कि बहुत कम बच्चे रेगुलरली आ रहे हैं जैसे अब तुल मुझे काफी टाइम बाद देख रहे हैं और शेरोन भी आ रहे हैं कभी नहीं आते हैं पुरिया दोशी जो अगर आप लोग रेगुलर नहीं आएंगे तो आपको पहले तो यह समझ नहीं आएगा कि पढ़ना कैस से हैं या तो आप कंपलीटली रिकॉर्डट देख रहे हैं तो लेकिन इस बैच का परपस बहुत यूनीक परपस था इंडिविजल अटेंशन देते हुए सबको साथ में लेकर चलना तो अगर रेगुलरेटी नहीं रखेंगे तो थोड़ा सा आप लोगों को इश्यू कि यह जो देड़ घंटे की क्लास होती है इसको आप डेफेनेटल अटेंट करें क्योंकि सीपीए के लिए तो हमने एक बहुत स्पेशल सेशन भी ऑगनाईज किया था जिसमें किस तरीके से सिमुलेशन को हमें सॉल करना चाहिए पिर स्टूडेंट के साथ एक परस्नल स्ट स्टूडेंट सिंसिर नहीं है उस बात का एक नॉलेजमेंट यह है कि कल दो क्वेश्चन दिये गए थे होंब के लिए केवल दो क्वेश्चन जो कि आप 10 मिनिट में कर सकते थे और केवल और केवल चार बच्चों ने उस क्वेश्चन के एंसर भीजे ओनली फॉर स्टूड तो बागी ने हो सकता है कोशिष नहीं करी ड्राइम नहीं मिला अगर दो क्वेश्चन करने का आपको टाइम नहीं अई अगर आपने दो क्वेश्चन के लिए भी समय नहीं निकाल पाए सही होना नहीं होना important नहीं है कि सर हमने हमसे दलत हुआ हमसे नहीं बना at least आप में try तो करो आप क्या सोच रहे हों कि यह बहुत असान से सब्जेक्ट दो सब्जेक्ट हैं और यह सीपी में चार तो क्या बहुत असानी से आप लोग पास कर लेगे ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाल है तो अभी भी स्टार्टिंग है रेगुलर रहते हुए classes को पढ़ें और जो study plan दिया उसको भी 90% student follow नहीं कर रहे हैं कुछ कर रहे हैं जैसे जियोती की reports आती रहती है अभी जीत का performance आता रहता है बागी किसी का तो performance आ नहीं रहा है ठीक है सो जिन्होंने पुराने लेक्चर नहीं देखें आज completely वैब पोर्टल पर मैं सारे अपलोड कर दूँगा चलिए तो आज का मारा session और भी difficult topic के उपर है जो मेरे को student के feedbacks रहते हैं उसके according मुझे लगता है कि यह कि फीडबेक जो बच्चे देते हैं उसके according कि आज जो हम समझने वाले हैं accounting for liabilities कि accounting of liability कह ले या बॉंड कह ले नीजर ली आज हम यह वाला सेगमेंट को कवर करने वाले कि सो जो बच्चे बीच-बीच में आते रहते हैं 15-15 दिन बाद उनके लिए थोड़ा सा बता दूं कि हम यह सेगमेंट है कि fundamental आपके इंप्रूफ करना एडवान्स लेक्चर जिसमें मैं बहुत टेक्निकल चीज़ों को कवर कर रहा हूं कि अगर आपने इस हंड्रेट पर्सेंट लेक्चर को कवर कर लिया जब तक ही कंप्लीट होंगे मुझे लगता है कि हंड्रेट आर के आसपर जाए गए कि हंड्रेट आर्स में हम वो सारी टेक्निकल पॉइंट्स कवर कर लेंगे जो आपको डाउट्स आ सकते हैं मेरा टार्गिट यह है इसका नाम मैंने इसलिए एक वह तो बूश्टर बैश्ट ले रखा है कि आपको एक हड्रेड आर्स में कैसे आप पूरे सिलेबस को रिवाइस कर सकें टेक्निकल पार्ट को रिवाइस कर सकें तो जब यह पूरे हंड्रेड आर्स हो जाएंगे न हाँ तो जो प्रिविएस दो क्वेश्टन में ने दिये थे वो मैं अभी क्लास के एंड में सॉल कराऊंगा लास सेग्मंड में मैं तो भी वेट कर रहा हूं ताकि बच्चे स्टार्ट कर रहे हैं तो सिंसियर हो जाहिए या तो लाइव में आओ ही मत सिब रिकॉर्डट देखो क्योंकि आप इना इससे और कंफ्यूज हो जाओगे क्या चल रहा है आपको पता ही नहीं चलेगा कहा हम है अगर आप चार दिन आओगे दो दिन नहीं आओगे तो आपको कुछ नहीं पता चलेगा कहां पढ़ रहे ह क्या टार्गेट दिया जा रहा है किस प्रकार का करना किस तरीकी की चीज़ें करना है यह बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा आने वाले से तो इस बात को ध्यान में रखें कि अगर लाइव आना है तो फिर रेगुलर आईए आदर्वाइस मत आईए कोई फायदा नहीं है और सटेडे संडे क्लासेश रखने का परपस ही कि वरकिंग फ्रोफेशन की चुट्टी रहती है चलिए तो आज का जो सेग्मेंट है यह बहुत टेक्निकल आज मैं बहुत ज़्यादा टेक्निकल पार्ट को डिसकस करने वाला हूं अकांटिंग पॉर लाइबिलिटी इस मे इन लेक्चर में भी मैंने इसको बहुत बीटेल में कवर किया वट मैं यहां पे कुछ और भी चीजें इस्टूडेंट स्पेसिफिक चीजों को डिसकस करने वाला है तो मैं हमारे जो वेब पोर्टल है उसमें सारे लेक्चर अभी 12-13 लेक्चर से वह सारे अपडेट कर परसनल प्लान जो हमारा बनने वाल है मैं चाहता हूं आप लोग पास हो जाएं इसको मैं बनाने वालों बस मैं थोड़ा इंतिजार कर रहा हूं कि थोड़ा स्टूडेंट चाट रहूंना पहले में दिखिए यह मेरा चाटने का परपस होने वाले पोजीशन पे है की नहीं पिर मेरा गाइडेंस आपको मिलेगा लेकिन अगर आप दो क्वेश्चन के एंसर भी मुझे नहीं बेजेंगे तो मैं आपको प्लान देखे क्या करूंगा बताईए क्या मतलब रहेगा अगर आपके साथ डिसकस करने का अगर आप दो क्वेश्चन सोची क्लास में अभी कल 28 से 29 बच्चे थे अभी 30 बच्चे आ गएं पढ़ने वाले 75 हैं अभी जो करेंट पिछले एक डिल्ड महीने की जो नई बैच में जो बच्चे जोईन की हैं उसमें स कुछ बच्चे सटड़े नहीं आपते हैं संड़े आ जाते हैं कुछ रिकॉर्डेड में जा रहे हैं गुफ कॉफ इतना बड़ा प्रोफेशन में आपने एग एक लाग रुपर खर्चा कर दी अभी एग्जाम में फीस और बरना मैंने तो पैसे कमा लिए मुझे मेरी फीस मेरी जिंदगी में क्या इंपक्ट पड़ जाएगा आप फेल हो जाओगे तो कुछ नहीं पास हो जाओगे तो भी क्या पड़ जाएगा कुछ जिंदगी थोड़ी चेंज हो सकती है साल में हजार बच्चे जोईन करते हैं 25-50 फेल भी हो गए क्या फरक पड़ना मेरी जिंदगी लेकिन मैं आप लोगों को ये बार-बार रिलाइस कराने की कोशिश कह रहा हूं कि आपने अमेरिका के चार्टड अकाउंटेंट और मैनेजमेंट अकाउंटिंग के बड़े प्रोफेशन को जॉइन करने का डिसीजन ले चुका अब लोग मुझे फीस दे चुके हो सिर्फ फीस लेकर मुझे मज़े नहीं आता मुझे बिल्कुल सटिस्ट्रेक्शन नहीं आता कि यार बच्चे से फीस ले लिए और वो आकर ना पड़े मैं एक टीचर हूं मैं बिजनेसमेंट थोड़ी हूं कि मैंने को प्रोड़क्स सेल करना आपको आम नोट सेलिंग दप तो इसलिए तुम्हें इतना टेक्निकल जाने की आपके हर कोशिश कर रहा हूं अब कुछ बच्चे के डाउट पेज रहे हैं सिंसिरली पड़ी नहीं रहे हैं तो फिर कैसे हम आपको गाइड कर पाएंगे आपको अपने लिए तो कुछ करना पड़ेगा अब चार बच्च पांटिंग फॉर लैबिलिटीज हमने डिसक्स करना है तो आज हम बात कर रहें बॉंड की वेरी इंपॉर्डन लेक्टर तो हम जब बॉंड इशू करते हैं एक तरीकी से क्या लेते हैं पबलिक को इशू करते ही तो यह आपको फंड चाहिए आपने पबलिक को क्या किया है पबलिक को बॉंड इशू करके उनसे फंड रिसीव की आप मैं चैट बॉक्स में नहीं पढ़ रहा हूं तो बच्चे चैट बॉक्स में नहीं लिखें में पढ़ाने पी फोकस है मेरा तो बॉंड अगर आप इशू करते हैं पबलिक को उनसे क्या करते हैं फंड रिसीव कर करते हैं तो दो प्रोस्पेक्टिफ से अकाउंटिंग होती एक इशूर के पॉइंट अफ्यू से और एक इन्वेस्टर के पॉइंट अफिस कमाल की बाते दोनों में बॉंड में ट्रीटमेंट बहुत कंप्लेटली डिफरेंट है ऑफिसी बाते होना भी चीज़ है इन्वेस् सेट्स को रिकॉर्ड करना है तो किस तरीके से करना है वही हम आज के सेग्मेंट में सीखने में आप से इसमें बहुत सारे होंगी अगर आपने सही से नहीं पढ़ा तो मैं आपको पहले से बता रहा हूं बहुत सिंपल टॉपिक है लेकिन टेक्नीकल है तो टेक्नीक्स को समझने के लिए आज का डेल गंटा और जो नेक्स लेक्चर होगा उसमें भी डेल से दुगंटे हम इसमें लेंगे मैं तो त तो सर जब हम बॉंड इशू कर रहे हैं तो आज हम पढ़ने वाले हैं इशूर के पॉइंट अफ्यू से किसके पॉइंट अफ्यू से हमें डिस्कुस करते हैं तो इशूर की बुक्स में एक तो लाइबिलिटी आने वाली है और यह उसके पास फंड भी आएगा कैश भी आएगा और जब लाइबिलिटी आएगी तो रेगुलर्ली उसको क्या देना पड़ेगा इंट्रस देना पड़ेगा तो यह तीनों की अकाउंटिंग कैसे करना वहीं हमें सीखना तो जब हम बॉंड को इशू करते हैं तो तीन प्रकार से इशू कर सकते हैं या तो एट पार और एट प्रीमियम और एट डिसकाउंट यह तीन तरीके से आप इसको गया कर सकते हैं इशू कर सकते हैं तो सर तीनों की अकाउंटिंग बहुत डिफरेंट होती तो सबसे पहले एक आपको कॉंसेप समझना पड़ेगा फेस दूसरा नाम इसका है पार वेलिव को बहुत माइनूट माइनूट चीजों को कवर करने वाला हुआ है कि फेस वेलिव मतलब ऐसा सोचो की सर्टिफिकेट आपको मिलता है जैसे मैं एक छोटा सा डाइग्राम बना देता हूं कि मैंने बहुत ज्यादा स्लो चलना इस टॉपिक में ऐसा सर्टिफिकेट बेलेगा और समझो कि इसके उपर लिखा हुआ है थाउजन डॉलर यह जो थाउजन डॉलर लिखा है न यह इसकी क्या है फेस फेलिव यह सर्टि मैं इक ठीक है तो कूपन रेट हमेंशा किस ने पर इंटरस दो किया जाता है वो हमेशा सब्सरी अब्हुत हमेशन डियान गेंखना कि यह थाउजन का है such a market में आप इसको किसी भी और इस एशु करें जो इसपाने मानी कम्पनी है वह क्या propre करने वालीई है इसी आपकर जो फेस वेल्यू उसके पर इंटर्स पी करना वाद है आप सोचिए एक कंपनी है मान के चलिए एमेक्स लिमेटेड वह बॉन्ड इशू कर रही है पप्लिक को और पप्लिक को बोल रही है कि यह थाउजंड डॉलर के लेट से दो हजार बॉन्ड इशू कर रही है हमने इस कूपन के उपर 10% स्पेसिफाइब करें अब यह जो रेट है यह भी दो तरीके से दिया जाता है या तो एन्यूल दिया जाएगा या सेमी एक तो इसमें आपका कंफ्यूजन बहुत ज्यादा बढ़ेगा कि सेमी एन्यूल में कैसे हमको डूणना है सब्सक्राइब कर तो यह स्टूड़न मुझे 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 इसके मुल्टिपल चॉइस वशें पूछें तो वह भी मैं कबर करूंगा तो अभी मैंने सॉल इसलिए नहीं भीजै जिसे आपने पूछें अभी जीत करके स्टूड़न है तो केवल डाउट समझाना मेरा परपस नहीं है मेरा परपस है कि मैं आपके कॉंसेप्ट को बिल्ड कर दूं ताकि आप कर सकें इसलिए मैं इसी शीट को उपर्न कर लिया है कि जब हम यह पूरा सेगमेंट पढ़ लेंगे तो उसके बाद डाउट आटोमेटिकली यह स्टड़ी उनिट फॉर में कवरें देखिए स्टड़ी उनिट फॉर में मल्टेपल चोईस को रहे हैं और स्टुडेंट को चार से पांच आउट आ गया है और आपको आने वाले समय में और भी ज़्याद आ सकते हैं तो उसी को ध्यान में रखते हो इस सेगमेंट को हम मैं मेरे एक्जांपल में मैंनियुल ले रहा हूं तो मैं सेमी एनियल को भी प्रिलीट कर दे रहा हूं फिर इसी क्वेश्चन को मैं सेमी एनियल के साब से भी समझाओं तो एक बाद ध्यान रखी है एक होता है मार्केट रेट जैसे सोची कंपनी तो 10 परशंट दे रही है लेकिन जिस कंट्री में वह इन बॉंड को इशू कर रही है वहाँ पर कोई मार्केट का भी रेट होगा तो मार्केट रेट अगर इस कूपन रेट से ज्यादा है लेट से मार्केट रेट चल रहा है बारा परशंट मार्केट रेट क्या चल रहा है बारा पर्शंट चल रहा है और कंपनी कितना दे रही है दस पर्शंट तो आप मुझे बताइए इसे इंवेस्टर क्या आप इसमें इंवेस्ट करना पसंद करोगे ऐसी कंपनी में इंवेस्ट करना पसंद करोगे यह सोरनों बस इतने लिखना है सर हंड्रेट पर्शंट नहीं पसंद करेंगे क्योंकि अगर मार्केट में बारा पर्शंट लिखल रहा है यह हमको दस पर्शंट दे रहा है लेकिन अगर यह कंपनी हमको इस बॉंड को डिसकाउंट पर इशू करते तो अब्वियस सी बात है हम इस कंपनी के बॉंड को खरीदने में इंट्रेस्टेट होंगे तो क्वेश्चन करते समय आपको एक क्वेश्चन पूछा जाएगा बॉंड प्रोसीड क्या पूछा जाएगा तो क्योंकि यह एडवांस फंडामेंटल लेक्चर है तो सीपीए में भी चैफ्टर कवर होगा लाइबिलेटी में और यूस सीए में में भी कवर होगा तो क्वेस्टन कभी आपसे पूछेगा कि जो इसकी बॉंड प्रोसीड बताईए कि उसकी आपस पैसा कितना है तोकई पर एमसे क्यूं में वह आपको पूरा केलकॉलेशन नहीं पूछेंगे वोसे बितना लॉजिक लगाना है इस रेट का एक और नाम होता है स्टेटे के आप मतलब यह सर्टेफिकेट बना तो आगर इआ हम कहें कूपन रिट जो है कि Шー मैं इस दिन मार्केट रेट होता है मार्केट रेट आप्छे बात सी आप ज्यादा है तो कंपनी हमेशा डिसकाउंट पर क्या करेंगी तो कि मार्केट में बारा पर्शंट चल रहा है तो कंपनी दसी दे रही है तो वो अपनी इस सर्टिफिकेट को थाउजंड डॉलर पर इशू नहीं कर पाएगी उससे कम प्राइस पर इशू करेगी यह सिंपल रूल है अधर्वाइस लोग क्यों खरी देंगे उसके उपर तो कंपनी जो दिखा जाए मैं इसका पूरी लॉजिक आपको बताने वाला हो तो डिस्काउंट पर इशू करेगी दूसरा केस अगर मार्केट में कूपन रेट इस ग्रेटर देन मार्केट रेट हो जाए तो अव्यस्सी बात कंपनी बोलेगी कि हम आपको मार्केट से ज्यादा देने तो हमें आपसे क्या चाहिए प्रीमियम चाहिए और अगर दोनों बराबर हो कूपन रेट इसी कल्टो मार्केट रेट को एट पार ही इशू किया जाए तो यह तो गोल्डन रूल आपको बना लेता है पहली चाहिए बहुत बेसिक सी बात अब क्योंकि मैंने इस इक्जामपल में 10 और 12 लिया है तो मैं अभी डिसकाउंट वाले की बात कर रहा हूं प्रीमियम वाले की बात नहीं कर रहा हूं तो मैं इसको भी हटा दे रहा हूं ना क्योंकि रिकॉर्ड हो रहा है तो यह बात आपको देखते जाएगी किसा नहीं आपर डिस्काउंट वाली चीज समक्राइब तो अगर देखा जाए तो कंपनी के पास पैसा आना कितना चाहिए 2000 बॉंड इन 2000 डॉलर थाउजन का यह किना 2000 कर रहे है तो कंपनी के पास पैसा आना चाहिए बीस लाग बनना लेकिन अब्विस सी बात है कंपनी के पास बीस लाग से कम आएगा तो जो बॉंड प्रोसीड आएगी और प्रोसीड आएगी वह लेस देन ऐसे मल्टिप्लाइब पल्टिपल चॉइस पूछ लेते हैं इस से कम पर अब लॉजिक भी तो लगाना आने चाहिए सर हमको हम क्योंकि यहां पहना आपके करें सांडक है सर कंपनी कंपैसा क्यों दे रही है कंपिए कमाचा क्यों क्यों रिसेव कि सकता है और हमने कूंध प्रोसीड लिखी नहीं है वो हम लिखेंगे लिखिन कंपनी को बीस लग से कम क्यों आएगा कि उसका सिंपल लॉजिक है क्योंकि मार्केट से हम जब कम इंट्रेस्ट पी कर रहे हैं तो हम एक्सपेंसिस कम पी कर रहे हैं एक तरीके से लॉजिक है ना कि अब परसेंट से मार्केट में चीज़ तो जभी कर रहे हैं तो इसको कंपन चेट करने के लिए हमने पैसा भी कम लें इसके पीशे का लॉरक कि यह जब आप मार्केट में पे कम कर रहे होगे तो जो दो 20 लाग की चीज़ी उसके लिए पैसा भी कम लोगे तो कम पे कर रहे हैं और कम लिया तो आपस में तोनों क्या हो गए इस कॉमपन्टेशन की ही हमको अकाउंटिंग सीखनी है क्योंकि सोचिए आप ऐसी कंपरी में कभी भी इन्वेस्ट करना पसंद नहीं करेंगे जो मार्केट रेट से आपको कम दे रहे हैं लेकिन आपको पता चलिया कि यह मार्केट रेट से भले कम दे रहे हैं लेकिन जब हमारा पैसा हमको वापिस मिलेगा न वो बॉंड भले हमें आज डिसकाउंट पर मिल रहे हैं बट हमें हमारा पैसा पूरा का पूरा वापिस मिलन इंट्रेस्ट का पेमेंट करना है जैसे यहां पे 10 पर्षेंट है तो जो 20 लाग के उपर आपको मान की चलो लाइफ में यहां पे लेता हूं लाइफ फाइव यह तो एक तो अगले पांस साल तक आप कंपनी को कितना पेमेंट करेंगे कि अगर यहां सिंपल बात कीज़ें एक दो तीन चार बाच बीस लाग के उपर दस दस पर्षेंट लगा है तो दो दो लाग का पेमेंट हर साल करने वाले आप कि यह करने वाले प्लस फिफ्ट एर में एक पेमेंट और करेंगे डबल पर सेकंड टाइम फाइव और लिखा है में वह किसीच का पेमेंट करेंगे सर्व वह 20 लेक का पेमेंट वापीस भी तो करोगे यह क्या है मेक्चियोरटी पे आप उसका प्रिंसिपल पेमेंट वापिस नहीं करोगे थो फ्यूचर 3 दो यह पेमेंट तो फ्यूचर के हैं लेकिन रिकॉर्डिंग हमको आज करनी इंशिकक टाइंए तो इन पेमेंट की हम क्या करेंगे कि इस कांटग करेंग डिसकांटिंग मतलब टाइम वल्ली हा फैक इस को अनुसम्ट कि यह कैश फ्लो जो है यह कैश का आउट फ्लो क्या है फ्यूचर का है कि एक साल बात आज हम फर्स जनवरी को खड़े हैं 31 जनवरी को दो लाग देंगे लेट से यह दो जार एक था कि 2002 के दिसंबर को फिर हमने करना है कि 2003 में भी करना है तो हम तो अभी करना चाहते हैं जनवरी में करना चाहते हैं जनवरी यहां पर एक फैक्टर यूस करेंगे जिसको बोलेंगे प्रेजंट वेल्यू फैक्टर और इसका दूसरा नाम होता है प्रेजेट वेल्यू एक्जाम में गिवन होता है कि आपको सिंगल सिंगल लिखने की जुरुत नहीं एन्यूटी का मतलब होता है कि जब कैश लोग के बीच में टाइम इंटरवल एक जितना हो देखिए हर हर कैश लोग के बीच में एक साल कही गया पर चौथे से पाच और अमाउंट भी सेम है जब अमाउंट एक जैसा हो और टाइम इंटरवल भी जैसा हो तो हम एक एन्यूटी फैक्टर यूज करते हैं देखिए क्वेश्चन में आपको गिवन होता है जैसे यहां पर यह क्वेश्चन में दिया हुआ है प्रेजेंट वेल्य अगर क्वेश्चन में नहीं दिया हो तो सर तो फिर हमें केलकुलेटर को यूज करते आना चाहिए तो वह भी मैं आपको सिखाऊंगा तो अभी मैं यहां से इसको हटा दे रहा हूं तो सर एक आपको यह पता है कि वन्टू फिफ्ट आप कितना प्रेमेंट करने वाले कि दो लाग का करने वाले और फिफ्थ इयर में कि फिफ्ट इयर में आप सथां बीश लाग को सांगे तो फिफ्थ एयर का प्रिजट वील्हु आपको फ्ट्र में गिवन होगा प्रेस्ट विल्雪 अ वह अरहाभी है कि जो प्रेजेंट वेल्यू लेंगे वह हमेशा मार्केट रेट से लिए interact डिस्काउंटिंग हमेशा किस से की जाएगी करेंट मार्किटिंग रेट से इससे नहीं करना है तो यहां पर आपको प्रेजेंट वेली फ्रक्टर ट्वेल पर्शंट का निकालना पड़े अगर आपको यह निकालते नहीं आता वैसे वीकॉम में सिखाते हैं तो आप मेरे चै यह डाल देना यह देखे प्रेजेंट वेल्यू अफ एडियू कॉंसेट फ़र यूसी पी यूसी में फॉर्टी टू मिनिट्स का यह वीडियो है यह देख लें एक और ऐसे बहुत सारे होंगे आई किस टाइम वेलियो अफ मनी के पर मैंने पहुत सारे डाले हुए तो एक वीडियो आप देख लेंगे और मैंने अपने सिलेबस के पॉइंट अफ्यू से ही समझाया हुआ है तो यह वाला लेक्चर आप देख लेंगे तो आपको सारा समझ में आजाएगा कि टाइम विल्यूफ मनी को कैसे यूज करके लिए और यह आप तो कि आज का जो लेक्चर है वो मैं लाइबलिटी की अकाउंटिंग को सिखा रहा हूं तो यह कैसे निकालते हैं उसके लिए आपको कैलकोलेटर यूज करना पड़ेगा और वैसे भी मैं टाइम वेल्यूफ मनी का लेक्चर जब इस क्लास में भी लूँगा त आपको यह फैक्टर कि बन होते हैं और आपके सौफ़वर ग्लैम सौफ़वर में भी दिये हुए हैं यह जब कभी आप अटा कि जाओ आपको कैलकुलेट करते नहीं आ रहे तो जब आप सौफ़वर से क्वेश्चन कर रहे होंगे तो उसमें भी दिया होता है कि आपको कि में पूरा आपको वैसे आपको खुद को निकालते आ जाना चाहिए और नहीं भी आ रहा है कि तो आप उस वीडियो लेक्चर को देख के समझ जाएंगे वैसे 99 पर्शन एक्जाम में गिवन होता और नहीं नहीं गिवन है तो मैंने पूरे वीडियो में एक्स्प्लेंड किया हुआ है कि कैसे आपको निकालना है तो आप वह जाएंगे और उस तरीके से आप इसको क्लेकुलेट कर लेंगे मैं एक दिखता हूं कि इसमें क्लेकुलेटर चल रहा है कि तो मैं आपको एक सिखादे कि अब कि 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 तो देखिए जैसे यहां पे यह वन टू फिफ्ट है ना कि ट्विल पर्षेंट की रेट है कि एक्जाम में तो आपको क्या करना है वन टू फिफ्ट को ट्विल पर्षेंट से डिसकाउंट करना है तो उसके लिए आप क्या करेंगे केल्कुलेटर उठाएंगे एक फॉर्मूला यहां लिख देता हूं पहले में यह है एन्यूट का फॉर्मूला कि मैंने उस वीडियो लेक्चेर में पूरा डीटेल बताया है मैं यहां लिख दे रहा हूं कि वन डिवाइड़ बाई कि वन प्लस आर कि यह क्याप लगाई मतलब पावर है कि यहां लगाएंगे एन्यूट कि और उसको डिवाइड करतेंगे अभी मैं आपके सामने करके दिखाऊंगा आपको डिवाइड करने के लिए एंज दिवेट एंज आर आए तो सर आर मतलब 12 परसेंट तो दिखी हम क्या करेंगे इस फॉर्मुले को यूज करें हमारे क्वेश्चन में लाइफ किती थी थी तो हम अभी इसको डिसकाउंट को यूज कर रहे हैं वन इस दिवाइड बाई वन पॉइंट 12 पांच वर आपको इक वल्ट तो दबाना है एक दो तीन चार पांच उसके पाद दबाना माइनस वन इक्वल टू आ जाए उसको डिवाइट कर दो वापिस पॉइंट वाइंट वाइंट पॉइंट इसका भी लॉजिक में आपको समझाऊंगा यहां के वल अभी मैं लिख रहा हूं कि 3.604 यह आपको गिवन होगा क्वेश्चन जैसे मैंने आपको बताए ना यह कि वन है यह कितने पर्शंट के साब से 8% क्योंकि वह सेमी अनुली इसको चार पॉट्टिंट से किया हुए कि कौन सी शुट में लिख रहा था मैं अगर किसी कोश्चन में गिवन नहीं है तो उसको भी निकालने का तरीका अप सर्फ किसी कोश्चन में नहीं कि वन हो तो तो क्या करेंगे वो मैं समझा रहा हूं पूरा आज हमने टेले गंटा इसलिए और पूरा इस अगली जो दो क्लास होगे उसमें हम इसको पूरा इतना अच्छे से कंप्लीट कर चुके होंगे कि आपको कोई कोश्चन में और मैं कम से कम 20 कोश्चन आप से करवाऊंगा इस क्योंकि यह चैप्तर मुझे 100 वैसे एक्जाम में आपको गिवन होगा नहीं गिवन हो तो क्यों निकालते हैं वो भी समझेंगे फिफ्ट इयर की बात करें तो यहां मैं इसको वापिस से जीरो कर दे रहा हूं वन डिवाइड़ वाइड़ वन पॉइंट वन टू एक दो तीन च्यार पाच पॉइंट फाइप सिक्सेंट अभी मैं क्योंकि आपको अकाउंटिंग सिखा रहा हूं बॉंड की बस आपने इसको मल्टिप्लाय कर देना है दिस और खोशिश कीजिए थोड़ा सापको एक्स सब करना है पैन कॉपी अलाव नहीं है वहाँ है इन दोनों को जोड़ देंगे तो देखी यह आया बॉंड प्रोसीड आई हमारी कि 1854 और हमारी फेस वेल्यू क्या थी कि इसका मतलब जो बीच का डिफरेंस है वह क्या है कि डिसकाउंट ऑन इशू और पॉंड इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है उसी को हम क्या बोलते है बिल्कुल एक्जाम में आपको एक्सल अला होगा आपके जो सॉफ्वेर आपको दिया जाता है उसमें आप देखी एक्सल होता है जब आप कोश्चन करते हैं तो किसी स्टूडेंट ने पूछा है तो बीच में बता दे रहा हूं कि जब आप मल्टिपल चॉइस कुश्चन करेंगे तो आपको वहां पर कि सॉफ्वेर के अंदर ही बिल्कुल जैसा ग्लैम का यह सॉफ्वेर है न सेम फॉर्मेट आपको मिलने वाला कुछ भी चेंज नहीं होने वाला कि एज इटीज आपको एक्जाम में सिमिलर काइंड आफ देखने को मिलेगा है अभी देखिया में तो क्वेश्चन भी इसके ट्राइब कर लेते हैं तो आपको पता चल जाएगे किस टाइप के क्वेश्चन होंगे अपकि इसको अच्छे से कि अटेस्टेंट कि अच्छे लिए पहले तो आप लोग इस कोश्चन का इन मल्टेपल जोई सब्सक्राइब जो अपने लाइप पड़ा उसके अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए अच्छे लिए दा इशू प्राइज ऑफ दा बॉन्ड इस इकोवल टू प्रेजेंट वेल्यो फ्यूचर कैश्ट फ्लोर इंट्रेस्ट देन वांड बॉन्ड इस इशूड एट सिंपल सा क्वेश्चन का एंसर है आपको यहां पर एंसर देना है और मैं नहीं समझता कि इस क्वेश्चन का एंसर क्लास में बढ़ा कोई भी बच्चा गलत देखें इंग्लिश का टीचर में नहीं हूं किसी को लेंग्वे समझ में नहीं आ रही तो मैं इसमें कुछ नहीं कर पाऊंगा अभी हमने पड़ा कि अगर पॉंड की प्रेजेंट वेल्यू अब फ्यूचर कैश्ट फ्लो इस इक्वल टू तो अब वेसी बात है सर क्या डिस्काउंट पर हो सकता है कुछ बच्चों ने कह दिया है यहां पर जल्द बाजी में पड़े बगर मैंने इसलिए प्राइज की एक्जाम नहीं है मैं इंग्लिश नहीं पड़ा रहा हूं आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा कुछ पर दिया है कि आप यह बोल रहा है वह इस्व प्राइज ऑप दा बॉन्ड इस एक्वल तो प्रेजेंट विल्यू अप फ्यूचर कैश्वल अब इंट्रेस्ट प्रिंसिपल पूजिशन पॉसिबल अभी हम इसको प्रूफ करें अभी यह लॉजिक्स आपको ख्लियर नहीं इसलिए हमने इसको जंडा लगा दिए इस पॉस्चिन के पर हम वापिस आएंगी जब आपके सारे कॉंसेप्ट हो जाएंगे अगर कि अगर करें अभी फिनिश करें अभी फिनिश नहीं हुआ है वो उस कोश्चन को भी हमने फ्लैग लगा दिए तो सर हम कहां पर थे हमने क्या किया बॉंड का जो इंट्रेस था उसकी प्रेजेंट वेल्यू निकाला जो फिफ्ट एयर में था उसकी भी प्रेजेंट वेल्यू निकाली और दोनों को क्या कर दिया यहां पर एड़ ओन करके हमने बॉंड की प्रोसीट निकाली तो जब बॉंड की प्रोसीड अगर फेस वेल्यू से कम है तो इसको हम क्या बोलते हैं डिसकाउंट तो सर इशू की ताइम जनरल इंट्री पा सब्सक्राइब तो बॉंड पेबल का पेमिंट कितना करना है आपको वो तो फ्यूचर में 20 लेकी करना है और बीच का क्या आगया इसकाउंट ओन इस्टिया है यह मैंने दो लाग लिख दिया है भाई मिस्टेक तो इसको हम सही कर ले इस लाग यह तीन चेशाव पाच शेप इन दोनों का डिफरेंस दीस लाग माइनस तो 145-200 इस यह डिसकाउंट यह हमारा डिसकाउंट है तो सर हमने यहां पर क्या सीखा भी हमने यह सीखा कि सर हमने बहुत बेसिक से बात सीखी कि जब हम बॉंड को इसू करते हैं तो हमें डिसकाउंटिंग करना पड़ता है किस से जो मार्केट रिट इवन होता है और अगर मार्केट रिट इस ग्रेटर देन कूपन रिट तो हम बॉंड को डिसकाउंट पेशू करते हैं और इस डिसकाउंटिंग के लिए हम टाइम वेल्यूफ मनी का कॉन से अब सर यह हम इसको बोलते हैं यह क्या है आपका एनुटी क्योंकि यहां पर और यह आपकी फिफ्ट एयर की प्रेजेंट वेल्यूफ मैं तोड़ा सा प्रेजेंट वेल्यू भी समझाऊंगा आप कि हम यह कर क्यों रहे हैं कि इसकाउंटिंग करना सिखाना है मेरे आपको अगली दस मिनट में मैं आपको सिखाने वाला हूं प्रेजेंट वेल्यूफ मान की चलिए देस में इंफ्लेशन की रेट 10 परशेंट यह इंट्रेस्ट के लिए 10 परशेंट अगर बैंक में आप आज सौर पर जमा कराते हो आज मतलब ऐसा मान के जलो फर्स जनवरी को फर्स जनवरी 2022 को आप बैंक पर सौर पर जमा कराते और टेन परशेंट इंट्रेस्ट यह इंफ्लेशन रेट बताइए एक साल बात कितना पैसा मिलेगा कि अपने एक फॉर्मूला लगाया है कि वो जो बच्चमन में आप लगाते थे हैं कि वन प्लस कि पावर कि मैं बहुत बेसिक से समझा रहा हूं ताकि आप ऐसे स्टूडेंट भी समझ सकें जो थोड़ा सा अगर कम समझ में आ रहा है तो यह सीच को द्यान दाशें कि आपने क्या किया पता है कि सौर पर लिखा है आपके यह लिखा वन यह लगाया आर्पू पॉइंट वन जीरो और यह पावर लगा दी अपनी पावर ना पावर एक क्योंकि एक साल बात अब देखो इसके सामने में एक्वल्टू दबाता हूंगे एक सो दस आके लिए तो यह 110 क्या है और यह क्या है कि इतना तो समझ गया हूंगे सब्सक्राइब क्योंकि बहुत ज्यादा भी स्लो पड़ा देना कई पर राता को जाता कुछ इंटेलिजेंट बच्चे बच्चे रहते हैं वह बोर हो जाते बिचार फिर वह आड़ पना देने क्लास में नहीं आते हैं इसलिए से रिकॉर्ड करके सारे रख दी है तो यह प्रजेंट वेल्यू है सौर में चलिए मैं आप से पूछता हूं कि यह 2022 में आज से तीन साल बात पैसा कितना मिलता आपको बताओ लॉजिक से अगर आज आपने सौर पर जमा कराएं तीन साल बात कितना पैसा मिलता आपको इतना सो कोश्चन पूछा है मैं ने कुछ बच्चे 130 लिख रहे हैं पता हैं बस मैं यह देखना चाहता हूं कुछ ने 130 लिख दिया है कि चलो फिर मुझे देखो फिर बच्चों जैसे सिखाना पड़ता है कि क्लास हम यह लेवल जो पढ़ रहे हैं आप सीए में का लेवल पढ़ रहोगा जो बच्चे 130 बुर उनके लिए मैं देखो आपने सोर पर जमा कराएं कि 10 रुपे प्याज मिली कितना होगे बटा 110 अब 110 प्याज कितनी मिलेगी 10 प्रॉशंट सी 11 तो कितना होगे यह कि 121 अब 121 का 10 प्रॉशंट निकालो कि इतना तो कॉमन सेंस लगा लेते चक्रवद्धी ब्याज कंपाउंड इंट्रेस्ट हां कौन सी क्लास में पट रहे हैं यह से लग नहीं रहा है सी एमें की क्लास में पट रहे हैं 133.10 यह क्या है फ्यूचर वेल्यू आपको का यह सौर्पे में पूंच लें बैइ यह यह वं थानिय यह खुंचर घ्लेश हो रहे हो है तुमिद्ध सा का तो टेबल बना लिए और यह क्या है यह सोर पे प्रजेंट वेल्यू है ना यह सोर पे प्रजेंट वेल्यू और यह 133.10 इस फ्यूचर वेल्यू तो इस फॉर्मुले में भी रख सकते हैं यह फॉर्मुला इक्वल टू अमाउंड कितना था इस फॉर्मुल लगा रहा हूं वन क्लस हार कितना कि पॉइंट वन जीरो पावर लगाएं क्याप से कितनी लगाएं यह आप अगे तो सर अगर यह आप बार-बार बोल रहे हो कि प्रेजेंट वेल्यू इंटू वन प्लस कर और रटधि पावर एंड़ आजी कर तू एकू अगर हम को फॉर्मुला प्रेजेंट वेल्यू यो तो प्रजेंट वेल्यू केसे निकालोगे प्रेजेंट वेल्यू इसीकल टू अगले के शीच़र्ट वेल्यू थैन तो यह कर देंक नहीं कर दें हम नीचे यह देखो यह फ्यूचर वेल्यू कि चले जाएगा नीचे चले जाएगा कि नीच चले जाएगा कि इतना तो समझते हो ना कि फोड़ा समय शुट है यह तो हम यह जो डिसकाउंटिंग कर रहे थे इस क्वेश्चन में यह उपर हमको पांस साल बाद पीस लाक रुबय मिलना था तो आज उसकी वेल्यू कितनी है ग्यारा लाक चौतिस अजर यह जो पॉइंट फाइब सिक से निकाल जाए यह क्या थी इस फूचर वेल्यू तो आपका फॉर्मूला आपको पता है न आपको पता है न प्रेजेंट मैं जहान मुझके लिख रहा ह फूचर वेल्यू तो मैं तो महां डारेक्ट क्योंकि आपको एक्जाम में गिवन होगा लेकिन आपको लॉजिक नहीं पता हुआ तो तो सर यहां पर हम पीवी हमें निकालना है वन प्लस आर हमें यह पर पॉइंट वन टू दिया हुआ है पावर कितना कर दें यह मारा पांस साल था न इक वल्टू फ्यूचर वेल्यू हमारी 20 लाग दी हुए तो प्रेजेंट वेल्यू इस इकल्टू फिर हमने यह क्या किया हम क्या कर रहे थे यह यह वन डिवाइड़ बाई वन पॉइंट वन टू यह में एक डॉलर की विल्यू निकाल रहे हैं एक दो तीन चार पांच और इसको सीधे मल्टिप्लाय कर रहे है होगे ना पांच चीज कर रहे हैं यहां पर प्रजेंट वेल्यू इस इकल्टू टू ट्वेंटी ल्याक डिवाइड़ वाइड़ वन प्लस जो है कि पावर एंप पावर यहां पर पांच इसको अप्सॉल कर रहे था तो इतना डीटेल हमने आपको समझा दिया कि आपको यह चीज़ें समझ में आजाएं इसी को बोलते हैं तो क्वेस्चन में आपको यह दी होती है नहीं दियो तो आप इस तरीके से निकाल सकते हैं यह फ प्रिजेंट निकालना तो फ्यूचर को यह करो Security का करो वन प्लस आर से डिवाइड कर दो जो कि अभी हमने 20 लेकिन सर यह तो हमने पांचवे साल के लिए कि अब आपको हर साल अब देखो यहां पर तो कैश प्लो हर साल मिल रहे थे अगर वहां पर जो एनियूटी का मतलब समझें हम क्योंकि आपके पोर्स में है टाइम विल्यूफ मनी भी हम हर साल दो तीन चार पांच यहां दो दो लाख लिखते है तो हम फॉर्मुला क्या लगाते पता है कि दो लाख कि दिवाइड़ भाई कि यह देखो मैं आपको भी सम करके दिखा तो वन प्लस कि पावर बन प्लस पिर आप क्या करते हैं फिर दो लाख बदाएं यहां पर पावर कित्ती लगा है कि अगर आपका ध्यान सही जगा पर है तो कित्ती लगाँ पावर कि अरे कित्ती लगाना है कि मलब अब जो बच्चे इसका एंसर नहीं दे पा रहे हैं वह पिर अगर पूछें कि तुम्हें क्या बताऊंगा आपको लाइव पढ़ने के बाद अगर आप इस बात का एंसर नहीं दे पा रहे हैं कि डाउट्स अभी सवल होते हैं जब आप कुछ पढ़ रहे हों कि अब अगले में कि देखो अभी टोटल लाके दिखाऊंगा मैं आपको अगर अगर आप फस जाओ एक्जाम में कभी तो विसे इतना टाइम रहेगा नहीं आपके पास कि मैंने यहां पर लिख लिए इसकी पावर क्या करते हैं कि फिर यहां पर कि दो लाक डिवाइड़ भाई कि वन पॉइंट वन दू की पावर कि आप लगा दिया फूर फिर लगा दिया में कि तू लैक कि दिवाइड़ भाई कि मैंना इकर कि ब्रेकेट कम लग जाएगा तो फॉर्मूला गड़बडा जाएगा कि अब चेक कर लो इन सब को जोड़ देंगे अब यहां में लगा देता हूं अभी तो कुछ आएगा नहीं क्योंकि यह तो मैंने लिखने के लिए लिखा हुआ ताकि आपको ध्यान अब जैसी में इकवल टू दबाऊंगा आप घर पे करके देख लेना कुछ फॉर्मूला में में आगे लिए लिए तो इस फॉर्मूले से आप इसको कर सकते आ जाएगा यह तोटल इतना आएगा यह जो हमने लिखा है न क्योंकि यह जो प्रेजेंट वेल्यू फ्यक्टर है न यह जो हम लिख रहे हैं इदर है कि यह एक रुपए के सापसे तो आपने एक रुपए के सापसे इसको यह अगर हमको अगले एक पास साल तक वन डॉलर 1111 मिलते जाए तो उसकी वेल्ली होती 3.60 तो हमने सीधे 2 लेक्स से इसको क्या कर दिया मैं तो इस तरीके से इसको निकालना होता है तो अब किसी स्टूडेंट ने जो क्वेश्चन पूचा था अब यहां पर इस क्वेश्चन को देखिए सेम अब हम थोड़ा से इस क्वेश्चन को समझ रहे हैं कि दीगी आपको एक्जाम में ऐसे क्वेश्चन करने पड़ेंगे यंग कंपनी शूड एट हंड्र थाउजंड डॉलर ऑफ तैन पर्शंट बॉंड डेटेट जन्वरी फिर्स्ट यर वन इंट्रेस्ट इस पेबल सेमी एन्युली ऑन थर्टी जून एंड थर्टी फर्स डिसम्बर बॉंड मिच्चुर्टी इस फाइव यर करेंड मार्केट रेट इस एट परसेंट तो बताइए अब यहां पर क्वेश्चन ने क्या बोला है कि हमको छेचे महीने में देना एक ब कि कुंची शीट में लिखा है कि यहां में एन्युली लिख रहा था अब पॉस्चन ने अगर आपको सेमी एन्युली दी दिया तो आप कॉमन सेंस लगाओ कि अगर उसमें आपको सेमी एन्युल दिया हुए इसका मतलब वह पेमिंट जैसे अगर मेरे इस कोश्चन में मैंने आपको बारा परशंट दिया था एन्युली दिया था तो यहां पर दो लाग के उपर दस परशंट आप 20 लाग के उपर दस परशंट दो लाग निकाल रहते हैं तो आपको यहां पर पांच साल की जगह कितनी बार लेना पड़ेगा तेन टाइम लेना पड़ेगा तीन चार पांच चे साथ आठ नौ क्योंकि साल में दो बार है तो रेट जो आठ परसेंट है मों आटोमेटिकली कितना हो जाएगा मेरे इस कोश्चन में दस परशंट है तो मैं उसको पांच परशंट कर लूँगा एक लाख समझें आपकी सेमी अनुली में आप क्या करेंगे इसको डबल कर देंगे क्यों साथ डबल कर देंगे क्योंकि हर 6-6 मैने में आपको मिलने वाला है तो आप उसको सीधे 10 का पांच परशंट कर दीजिए तो 20 लाख का 5 परशंट करना होता है तो ध्यान रखिए इस क्वोस्चन में भी आपको वो क्या बोल रहा है सेमी एनुली बोल रहा है तो जो कूपन रिट ध्यान रखी कूपन रिट इंट्रेस्ट हमेशा किस से दिया जाता है कूपन रेट से तो जो आट लाख है आप हम इस क्वेश्चन को कर रहे हैं यहां पर यहना मैं नीचे ले ले तो यहां साइड में जगा बना ले तो कर दो इस क्वेश्चन में आपको आट लाग का 10 ना लेते वे कितना लेना पड़ेगा पाच पर्शेंट ने कितना होगि चाली सब्सक्राइब लाइफ कितनी दी है लाइफ देखो कितने लाइफ दिए पास साल तो उसको पीरिट कितना ले लें पीरिट आपको जाएगा टेन और आपको मिच्चुरिटी पर तो पूरा अट लागी मिलेगा यह 10th year में यह आपका 1 to 10 है और यह आपका 10 है तो आपको दीखना है आप मुझे बदाएं डिसकाउंटिंग रेट किस से लें डिसकाउंटिंग रेट हमेशा कौन सा लेते हैं मार्केट वला तो मार्केट रेट कितना आठ पर्षेंट तो आठ पर्षेंट का आधा कितना होता चार पर्षेंट तो देखिए यह दिया रखाया एट पॉइंट डबल वन दिरो नाइन दिरो यह लिखो और यह 10th year का पॉइ रखिए डिश्ट सेवन डबल फाइट सिक्स बस मल्टिप्लाइ करना इस मल्टिप्लाइ इस कर दो गवल्टिप्लाइ इस तरीके से आपको करना पूड़ेगा तो दो चीज सीखें आप नहीं आप कि सर एक तो मार्केट रेट से डिसकाउंट करते हैं और सेमी एन्युल दिया है तो जो इंट्रेस रेट उसका भी हाफ करते हैं अब सर एक स्टूडन ने मिरे से पूछा कि सर यह जो एट पॉइंट वन जीरो नहीं दिया तो कैसे निकालेंगे तो उसके लिए मैंने आपको अभी फॉर्मुला सिखा है देखो अभी मैं आपको एट वन डवल करके करके दिखाऊं यह कितना लिखा है आठ परसेंट लिखा एक ना कितनी बार इकोल तुद भाएंगे थास पार एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस माइनस वन डिवाइड वाई पॉइंट जीरो फॉर एक से लिए इतना ता में बार बेक लूंजे रहें इतना था चार परसेंट यह ना तो वन डिवाइड वैइंट पॉइंट जीरो फॉर लेना पोड़े है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस माइनस वन इक वल टू डिवाइड भाइड बाई पॉइंट जीरो एट पॉइंट डवल दू बवन जीरो एट नाइन फाइट तो आपको बुक में भी ए पॉइंट डबल वन जीरो नाइन जीरो हमारा भी एट पॉइंट जीरो नाइन उसको तो राउंड अफ में ले ले लिए और टैन्थ यर का कितना आएगा सर देखो फिर से देखो वन डिवाइड़ वाइड़ वन पॉइंट जीरो फॉर एक दो तीन चार पाँच छे साथ इस तरीके से आप निकाल भी सकते हैं बट 99 परशेंट टाइम दिया होगा तो जो फॉर्मुला में यह प्रेजेंट वेल्यू फैनुटी के लिए फॉर्मुला क्या यूश कर रहा हूं यह लेक देता हूं प्रेजेंट वेल्यू आफ एनुट हम क्या कर रहे हैं कि वन डिवाइड़ बाई वन प्लस आर कि पावर एन एन मतलब मेरे कोश्चन में दस थी नहीं है फिर उसके बाद माइनस वन और फिर जो माइनस वन करने के बाद जो फिगर आएगा उसको इंटाइरली डिवाइट करना है तो यहां पे मैं यह लिख दे रहा हूं अब आप इस फॉर्मॉले को लगा के देखना है तो जो मैंने किया घर पर भी करके देखना दो तीन बार तो इस तरीके से आपका हो जाएगा चलिए दूसरा कोश्चन अब जैसे यहां पर बोल रहे हैं जरह निकाल के देखो केलकुलेटर पर आप देखो यहां पर परसेंटेज नहीं दिये आप निकालो कितना परसेंटेज आएगा अभी आप लोग ऐसे हमें उम्मीद करता हूं कि घर पर पढ़ाई कर रहे हो तो केलकुलेटर बगेर लेकर तो बैठते ही होगे कि यह वाला जो बॉन्ड वाला सेक्मेंट बहुत लंबा जाएगा बहुत टेक्निकल पॉइंट शुरुवात हुई इसकी इस शुर के पॉंट अफ्यू से इंवेस्टर के पॉंट दोनों से पढ़के कम से कम बीस से पच्छीस मल्टेपल चोईस कोशन करेंगे हम इसके तो आप जो आज आए हैं वो लगातार आते रहे ना इस इस पर्टिकुलर सेग्मेंट में तब ही आपकी यह बॉंड वाले चप्टर में मास्ट्री आएगी चलिए मुझे एंसर कर लिखके बताइए कितना आना चाहिए दो मिनिट का समय दिया है मैंने मैं जब तक इसको पॉस कर दे रहा हूं तो जैसे यहां पर फिफ्टीन एर है और यहां क्या बुल रहे है विट इंट्रेस्ट इस बिंग पीड इच सिक्समन मतलब यहां पर भी साल में दो बात तो पंद्रा इंटू टू थट्टी हो गया और यह जो बारा परसेंट है इसका हमने कितना कर देना है छे परसेंट त कि वन डिवाइड़ बाई वन पॉइंट जीरो सिक्स कितनी बार दबाना है थर्टी बर एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नों दस ज्यारा बारा तेरा चुदा पंद्रा सोला सत्रह अट्रह उन्निस बीस एक्किस बाइस देईस चोबिस पच्चिस चबिस सत्ताइस वन डिवाइड़ वाइड़ पॉइंट जीरो सिक्स कि 16.49 इनका भी वह था क्या इनका 13 क्यों हो गया ज्यादा कम ज्यादा कि लिया होगा फिर से किने किसी ने करके देखा ही कि उतनी ही आ रहे इन्वेस्टर फू पर्चेश दबॉर्ण एक्सपेक्ट वर्न ट्वैल पर्सेंट नॉमीनल रिटा तो बारह का अदा तो छे ही होता है अब शायद मैंने गलत गिल्ली होगी या रहे से लगता है बस यह थोड़ा सा लंबे फिगर में हो जाता है लेकिन अपन कर लेते हैं एना वन डिवाइड़ वाइड़ वाइन पॉइंट जीरो सिक्स एक दो ती चार पाच छे साथ आट नो दस यारा बारा तेरा चुदा पंद्रा सोला सत्रह अठरह उन्निस बीस एक्टिस बाइस तेविस चोविस पच्चिस शबिस सत्त माइनस वन इक्वल टू डिवाइड़ वई पॉइंट जीरो से लंब्य में में डर लगता है कि आगया तेरा पॉइंट सेवन सिक्स पॉर इनका तेरा पर अब यह 45 क्यों कैसे ले लिए मिटा यह थाउजेंड नाइन पर्षेंड तो नाइन पर्षेंड का आधा कितना हो ग अब बहुत सारे स्टूडेंट गलती करते थे हैं यहां पर मुझे बता यह 15 लेना चाहिए 15 किसाब से लेना चाहिए अब देखो यह जो मिच्योरटी पर आपको पैसा कितना वापिस मिलेगा थाउजेंड डॉलर मिलेगा तो जब वहां पर आपने धट्टी लिया तो यहां 15 मत ले लिए अब देखो थट्टी के लिए हम फिर से जा रहें उदर अब हम केवल तीसवे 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 जो बचे तीसरा पीरिड बचेगा अब यह माइनस वन वगरा कुछ करने की रहत नहीं वन डिवाइड़ बाई वन पॉइंट जीरो सिक्स एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नों दस ग्यारा बारा तेरा चुदा पंदरा सोला सत्रा अठरा उन्निस बीस इकीस बाईस तैस चुईस पचिस चब्विस सत्लाइस अठाइस उन्तिस तीस से देखो पॉइंट वन सेवन फोर अब इन्हों को यहां हमने बॉंड की प्रोसीड के वारे में सीखाए कि सर बॉंड की प्रोसीड को किस तरीके से केल्कुलेट करना है तो आप अब जैसे यह कुश्चन है वाट इस दा प्राइस ऑफ टैन पर्षेंट कूपन बॉंड विट थाउजन फेस्विल इन्वेस्टर करेंगे यहां पर दस साल है और यहां पर आपको आधा करने की जुरूत नहीं है इसको आप करके देखना आप हो जाएंगे आप से यह जो सारे कोश्चन इसी प्रकार के हैं अब आप सारे कर लोगे इसलिए मैंने आपके डाउट का एंसर नहीं दिया था क्योंकि अगर मैं इंपॉर्टेंट बातें सीखी एंसर क्या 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 सीखा सर एक तो हमने डिसकाउंटिंग करना सीखा अब इसी के आगे हम थोड़ा सा और बढ़ाने वाले कि आप इसकी प्रैक्टिस डेफेनिटली करना कि यूवे सीमे में चौथे नंबर पर मिल जाएगी प्रैक्टिस करने के लिए और बॉन्ड में जो भी ग्यारवे नंबर पर भी कुछी कॉंसेप्ट चल रहे हैं तो अब हमने सर एक चीज तो सीख लिए कि बॉन्ड के बीच का डिफ्रेंस होता है डिस्काउंट और प्रीमियम का जो हमें के अल्गॉलेशन करना में सीख लिया मैं अब आपको एक चीज और बताने वाला हूं एक होता है केरिंग वेल्यू अब आपसे एक्जाम में कई बर केरिंग वेल्यू पूछेंगे क्योंकि लेक्चर अगले हफते पूरा पीक पर जाएगा यह सबसे कॉंप्लिकेटिड आपको पढ़ेगा तीन चार चीजे में आपको समझाने वाला हूं एक होगा केरिंग वेल्यू एक होता है तो जब आप बैलेंच शीट बनाते हैं कि बैलेंच शीट में इसको कहां लिए ऐसेट साइट की लाइबिलिटी साइट की लाइबिलिटी साइट तो लाइबिलिटी साइट हमेशा इसको ऐसे लिखा जाएगा फेस वेल्यू प्लस माइनस मैं जान मुझे क्या आपको यह दिखके दे रहा हूं आप मुझे बदा यह प्रीमियम पर अगर हम करते हैं और एक डिसकाउंट पर करते हैं तो किसको प्लस करें और किसको माइनस करें जब आप बैलेंच शीट में यह फिगर लिखोगे तो यह बात ध्यान रखना कि मैंने बिल्कुल उसी सीक्वेंस में लिखा है बैलेंच शीट में फेस वेल्यू प्लस प्रीमियम आएगा यह लिख लेना आप यह काम आएगा आपके फेस वेल्यू प्लस प्रीमियम और फेस वेल्यू माइनस डिसकाउंट इसको हम बोलते हैं केरिंग वेल्यू लेकिन एक कॉंसेप्ट इसमें आने वाले समय में हम और पढ़ेंगे यह जो प्रीमियम और डिसकाउंट है इसको कि अमोर्टाइजेशन करना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा सर अमोर्टाइजेशन अमोर्टाइजेशन ओवर दी लाइफ ऑफ लाइफ ऑफ लाइफ ऑफ इसमें दो मैथट सीखेंगे एक सीखेंगे इफ्यक्टिव इंट्रेस्ट मेथट् इफ्यक्टिव इंट्रेस्ट मेथड होगी और एक आपकी मेथड होगी इक्वल इक्वल में तो बहुत सिंपल होगा जितना बॉन्ड की लाइफ है उसतना हर साल हम अमोर्टाइज करते हैं लेकिन अमोर्टाइजेशन के लिए मुझे आपको पूरा एक सावा घंटा का ले तो उसके पहले आप लोग इतना पूरा रिवाइज कर लो और जो भी आपके डाउट्स हैं उसको डेफेनेटली मुझसे पूछ लो यह आप लोगों का एक टार्गेट रहेगा तब हम इसके आगे पढ़ेंगे